Welcome to online and offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आज की जो अपडेट है, यह अपडेट अप्रेंटिसशिप की है। पहले ही बता दूं, यह जो अप्रेंटिसशिप है ये ऑल ओवर इंडिया की है। भारत के आप किसी भी स्टेट से इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं, कोई भी चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म आपका रखा हुआ है। और इसमें जो मेरिट लिस्ट बनेगी वो आपके आईटीआई के मार्क्स के बेसिस पे बनेगी, कोई एग्ज़ाम नहीं है, कोई अलग से इंटरव्यू यहाँ पर नहीं रखा गया है। सीसीएल आप जानती हैं, Central Coalfields Limited, एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। डिपार्टमेंट देखो भाई, आप लोगों को यहाँ पर कहीं पर भी पोस्ट दे सकता है। अब डिपार्टमेंट यहाँ पर notification में लिख तो देता है कि हमारा एरिया ये है, लेकिन डिपार्टमेंट को जो रिक्वायरमेंट होती है उसी के अकॉर्डिंग जो है वो आपको प्लेस करता है। इस चीज़ का ध्यान रखना। लेकिन 80% चांसेस होते हैं कि जहाँ पर वैकेंसी निकलती है वहीं पर आपको पोस्टिंग दी जाए, क्योंकि उसी के हिसाब से जो है यहाँ पर वैकेंसी निकाली जाती है। 1500 से ज़्यादा पद है, ठीक है। तो यहाँ पर फिटर है, आपका वेल्डर है, इलेक्ट्रीशियन है, आपका यहाँ पर mechanic repair and maintenance of heavy vehicle है, आपके कोपा वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, आपके information and communication technology system maintenance है जिसकी वैकेंसी बहुत ही कम आती है, आई सी टी एस एम जिसे बोला जाता है, मशीनिस्ट है, टनर है, उसके बाद मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन है, ये भी आई टी आई होता है बहुत सारी जगहों पर, बहुत सारे स्टेट्स में। मेडिकल लेबोरेटरी, आपका पैथोलॉजी, रेडियोलॉजी दोनों दे रखे हैं, सेक्रेटेरियल असिस्टेंट है, और यहाँ पर टोटल वैकेंसी 1565 दे रखी है। इसमें यहाँ पर जो क्राइटेरिया मांगा है आपको आई टी आई क्लियर होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है टेंथ पास के साथ साथ। S C V T, N C V T कोई क्राइटेरिया नहीं रखा हुआ, दोनों चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म है। अप्रेंटिसशिप पोर्टल से नए वाले से जाकर आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। एज की बात करूं तो एज मिनिमम इन्होंने 18 साल दे रखी है और एज आपकी 5/10/2020 के बेसिस पे कैलकुलेट की जा रही है। मैक्सिमम एज जो है 30 साल है। 5/10/2020 पे आपकी एज 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 30 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। रिलैक्सेशन आप लोगों को मिलेगा जो 5 साल का ओबीसी को, एस सी एस टी को मिलता है और ओबीसी को 3 साल का मिलता है, वो तो रूल है, वो तो आप लोगों को मिलेगा ही। स्टाइपेंड, ये एक बुरा लगा कि मुझे बहुत ही कम स्टाइपेंड दिया जा रहा, 7000 रुपये, ये थोड़ा ज़्यादा होता तो बच्चों को थोड़ी सुविधा और मिल जाती, लेकिन जितना मिल रहा है मैं आप लोगों को आपके अकॉर्डिंग बोलूँगा कि आप अप्लाई करना चाहते हैं देख लो, नहीं करना चाहते तो आपकी मर्जी है। फॉर्म अप्लाई कर दो, वैसे भी फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म है, क्या पता आ, आपको उस टाइम पर ज़रूरत पड़ जाए, लेकिन आप फॉर्म फिल करके रखो। बाकी मैं तो रिकमेंड यही करूँगा, आप जब इसकी आ, मतलब डीवी के लिए आपको बुलाया जाएगा तो आप लोगों की मर्जी होगी आप यहाँ पर जाएँ या ना जाएँ। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट एक्सेप्ट कर लिया बाद में तो फिर आपको जो है रिजेक्ट करने में दिक्कत होगी, फिर आप कहीं और अप्रेंटिसशिप नहीं कर पाएंगे। इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। अनिवार्यता जिन अभ्यर्थियों की उम्र 5 अक्टूबर 2020 तक 18 वर्ष से कम तथा 35 वर्ष से अधिक होगी, उनके आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। और बाकी एक यहाँ पर ऑप्शन और दे रखा है, इसे आप पढ़ लेना। और ये नोट है, इसे भी आप पढ़ लेना। जो नोट यहाँ पर दे रखा है, आवेदन प्रक्रिया अप्रेंटिसशिप पोर्टल से जाके अप्लाई होगा। मैं आपको गाइड करूँगा कैसे अप्लाई करना है, लेकिन दूसरी वीडियो में इसे आप देखें। यहाँ पर अप्रेंटिसशिप पोर्टल से जाके आपका फॉर्म फिल होगा, नए वाले से कहीं और आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। बाकी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इसमें नहीं दे रखी, फ़ी का क्राइटेरिया कोई नहीं है, सिलेक्शन आपका मेरिट के बेस पे होगा, इस चीज़ का ध्यान रखना। एक चीज़ और, टेंथ के मार्क्स नहीं जोड़े जाएंगे, बार बार सुन लो, टेंथ बस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा है। आईटीआई के मार्क्स इसमें आप लोगों के जोड़े जाएंगे। मतलब फॉर एग्जांपल जिसके 90% मार्क्स हैं या जितने भी मार्क्स हैं आपके आईटीआई में, उसके बेसिस पे आपको बुलाया जाएगा। फिर आपका डीवी होगा, डीवी में अगर आपके डॉक्यूमेंट सही निकलते हैं तो फिर आपको आगे के प्रोसेस के लिए बुलाया जाएगा। अभी बहुत टाइम है इसका फॉर्म फिल करने के लिए, लगभग आपके पास 25-30 दिन है, तो इसकी चिंता आप लोग मत करो, ठीक है। पूरे 5 अक्टूबर तक क्राइटेरिया इन्होंने दे रखा है, 5 अक्टूबर 2020 तक। और बाकी यहाँ पर जो है किसी भी तरीके की समस्या आप लोगों के पास हो तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। और जो मैंने आप लोगों के लिए लास्ट टू लास्ट वीडियो बनाई थी वो हटा दी गई है ड्यू टू सम रीज़न, आप लोगों को उसका रीज़न पता ही चल गया होगा। और बाकी मैंने कुछ स्टडी मटेरियल आप लोगों को मॉक टेस्ट जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, ये लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि किसी भी तरीके की आपको प्रॉब्लम ना हो। Official साइट का कोई काम नहीं है यहाँ पर, Official साइट से हमने notification निकाल लिया है। बाकी के लिए आप लोग जो है notification डाउनलोड कर सकते हैं और मैं आपको अप्रेंटिसशिप पोर्टल का लिंक दे दूंगा जहां से जाकर आप इजीली अप्लाई कर लेंगे। लेकिन जल्दबाजी नहीं करनी, जल्दबाजी करोगे तो आपको पता चल जाएगा। अभी रेलवे का जो हाल हुआ है, 36,000 से ज़्यादा फॉर्म फिल किए गए, जिसमें से तै-, 23,000 फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिए गए। तो ऐसे हालात नहीं होने चाहिए, ठीक है। बाकी कीप इन टच, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि किसी भी तरीके की आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। और जब सब्सक्राइब करोगे तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाले notification आप लोगों को टाइमली मिलती रहे। धन्यवाद।